हाय दोस्तों, welcome to bluepenbluemarker. हम इस बुक को लेकर आपके सामने हाजिर हैं। हम लोग कर रहे थे the scientific point of view jbs haldane के द्वारा। हम लोगों ने पहला जो लेक्चर है इसका पूरा कर लिया था। हम लोगों ने पेज नंबर 47 का पैरा नंबर, अ, 2 तक कर लिया था दोस्तों। अब हम शुरू कर रहे हैं पैरा नंबर 3। आप भी देखिए पेज नंबर 47 rainbow1 का class 11th के लिए, है ना। Word by word, line by line हम लोग शुरू करते हैं। देखिए थर्ड में कह रहा है, अनफॉर्चुनेटली मतलब दुर्भाग्यवश या बदकिस्मती से, the growing realization of this fact is opening the door to innumerable false prophets who are advertising their own pet theories in sociology as scientific. लंबा सेंटेंस है तो हम लोग इसको तोड़ तोड़ के पढ़ते हैं। दुर्भाग्यवश the growing realization of this fact, कहता है कि इस तथ्य का, ऑफ this fact, इस तथ्य का जो ग्रोइंग रियलाइजेशन है, मतलब बढ़ता हुआ जो एक अनुभूति है, बढ़ता हुआ जो एक एहसास है, वो क्या है, इज ओपनिंग द डोर, दरवाज़ा खोल रहा है। किसके लिए द-, दरवाज़ा खोल रहा है? To innumerable false prophets. Innumerable माने होता है दोस्तों अनगिनत, बहुत सारे, बेशुमार। फॉल्स प्रॉफिट्स, फॉल्स प्रॉफिट्स ऐसे लोगों को बोलते हैं दोस्तों जो किसी भी, आ, एरिया ऑफ नॉलेज के बारे में काफ़ी कॉन्फिडेंट होते हैं कि हाँ मैं सब कुछ जानता हूँ, लेकिन एक्चुअली वो कुछ नहीं जानते हैं। ऐसे लोगों को बोलते हैं false prophets. Innumerable false prophets who are advertising their own pet theories. Who are, वो फॉल्स प्रॉफिट्स, वो लोग जो अपने आप को किसी नॉलेज का पक्का मानते हैं लेकिन वो कुछ होते नहीं ऐसा। वो लोग एडवर्टाइज कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं किसका, of their own pet theories, अपने पेट थियरीज का। पेट थियरीज माने पालतू सिद्धांत। पालतू सिद्धांत किसे कहते हैं? थियरी माने होता है दोस्तों कॉन्टेम्पलेटिव थिंकिंग कहते हैं। थिंकिंग से हम अपने सोच समझ से जब कोई, अ, विचार करके कोई चीज़ हम लोग सामने ला-, लाते हैं, सोच लेते हैं, that is called theory, है ना, उसको हम लोग सिद्धांत कहते हैं अंग्रेजी में। तो पेट थियरी, पेट थियरी मतलब वही पालतू जिसको हम कहते हैं कि जो मन में आया, म-, है ना, मन घरत ले लिए, ले करके हम लोग उसको थियरी मान लिए। तो यही लोग जो फॉल्स प्रॉफिट्स हैं, जो लोग क्लेम तो करते हैं कि वो सब जानते हैं लेकिन वो कुछ नहीं जानते हैं, वो लोग प्रचार करते हैं अपने थियरीज़ का, अपने बने बनाए थियरीज़ का, अपने घर के बनाए कुछ सिद्धांतों का प्रचार करते हैं, सोशियोलॉजी में करते हैं, और वो कहते हैं कि वो एक, वो काफ़ी क्या है, साइंटिफिक है, काफ़ी वैज्ञानिक है।
आपको बात समझ में आ रही है कि दुर्भाग्यवश ऐसा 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 एक अनुभूति का एहसास हो रहा है, ऐसा एक ग्रोइंग रियलाइजेशन है है ना, किसी चीज़ का जो कि एक दरवाज़ा खोलता है, किस चीज़ के लिए दरवाज़ा खोलता है, ऐसे लोगों के लिए दरवाज़ा खोलता है, असंख्य ऐसे लोगों के लिए दरवाज़ा खोलता है जो अपने थियरीज बनाते हैं, अपनी मनगढ़ंत बातों को लोगों तक रखते हैं और कहते हैं कि ये बिल्कुल शत प्रतिशत सही है और ये साइंटिफिक है और ये वैज्ञानिक दृष्टिकोण से सही है। कौन लोग? वो फॉल्स प्रोफेट्स, वो झूठे लोग जो अपने थियरी का, अपने बातों का क्या करते हैं, प्रचार करते हैं। Science is continually telling us, कहता है कि ये जो विज्ञान है हमको लगातार, बिल्कुल लगातार कहता आ रहा है, टेलिंग अस, है ना, थ्रू their mouths, उनके मुंह से हमको कहलवाता आ रहा है। क्या कहलवाता आ रहा है? That we are doomed, हम लोग डूम्ड हैं, हम लोग अपराधी हैं। डूम्ड होने होता है अपराधी, हम लोग अपराधी हैं अनलेस, जब तक नहीं we give up smoking, जब तक हम नहीं स्मोकिंग को छोड़ देते हैं तब तक हम अपराधी हैं। हम्म, एडॉप्ट अपनाते हैं या अबोलिश त्याग देते हैं, छोड़ देते हैं। हम्म, बर्थ कंट्रोल, हम बर्थ कंट्रोल को या अपनाते हैं या छोड़ देते हैं। तो कहता है कि ये लोग अपने मुंह से कंटिन्यूसली कहते हुए आ रहे हैं कि we are doomed, हम तब तक क्या हैं, मुलजिम हैं, अपराधी हैं। कब तक? जब तक हम स्मोकिंग छोड़ नहीं देते, हम बर्थ कंट्रोल को अपना या उसको छोड़ नहीं देते, एंड सो फोर्थ, और बहुत सारी चीज़ें। सो फोर्थ माने बहुत सारी चीज़ें। Now it is not my object, कहता है अब ये मेरी बात नहीं है to support my scientific theory, कि मैं अपने साइंटिफिक थियरी, वैज्ञानिक जो हमारी सोच है, जो हमारा सिद्धांत है, जो हमारी थियरी है, उसको मैं सपोर्ट करूं। But merely the scientific standpoint, लेकिन सिर्फ और सिर्फ मुझे किसको सपोर्ट करना चाहिए, scientific standpoint को, मतलब scientific point of view को। तो यह फ़र्क है, साइंस को सपोर्ट नहीं कर रहे, सपोर्ट तो कर रहे हैं उसको भी, लेकिन हमको ज़्यादा किसको सपोर्ट करना है, scientific point of view को, scientific standpoint को, ताकि लोगों का नज़रिया साइंस के, साइंस को लेकर चलने के प्रति बढ़ता जाए। What are the characteristics of the standpoint? अब कहता है कि ये जो जिस स्टैंड पॉइंट के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, जिस पॉइंट ऑफ व्यू के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, वो पॉइंट ऑफ व्यू आखिर इनमें किन किन गुणों का, आ, गुणों को समाहित किया हुआ है, क्या क्या गुण हैं इनके, क्या क्या इनके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं।
सवाल कर रहा है। तो इसमें हम लोग बता रहे हैं इन द फर्स्ट प्लेस, सबसे पहले प्रथम स्थान में पहली पहली बात तो यह है it attempts to be truthful. ये जो scientific standpoint है या साइंटिफिक व्यू है ये बिल्कुल सच होने की कोशिश करता है। It attempts कोशिश है ना करता है टू बी ट्रूथफुल कि वो सच्चा हो, ट्रूथफुल माने सच्चा, एंड देयरफॉर और इसलिए इम्पार्शियल, अगर वो ट्रूथफुल होगा तो डेफिनेटली वो क्या होगा, निष्पक्ष होगा, वो किसी की तरफदारी नहीं करेगा, वो इम्पार्शियल होगा, वो निष्पक्ष होगा। एंड it carries impartiality, और ये क्या करेगा, इम्पार्शियलिटी को, निष्पक्षता को लेकर के आगे चलेगा। अ ग्रेट डील, बहुत आगे तक, further than does the legal point of view. कहता है कि ग्रेट डील, ये जो इम्पार्शियलिटी, इम्पार्शियलिटी को लेके चलेगा, अ ग्रेट डील फर्दर मतलब बहुत आगे लेके चलेगा, फर्दर माने आगे, देन ये यहाँ तुलना कर रहा है किसकी तुलना में, then does the legal point of view. कहता है कि जो हमारा लीगल पॉइंट ऑफ व्यू है, लीगल दृष्टिकोण है, जो हमारा कानूनी दृष्टिकोण है, उसकी तुलना में scientific point of view है, ये लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी आगे दूर तक चला जाएगा। अब कैसे, उसका एग्जाम्पल दे रहा है। अ गुड जज will try to be impartial. कहते हैं कि अच्छा जो जज है वो, वो, वो क्या करेगा, will try, कोशिश करेगा टू बी इम्पार्शल, कि वो निष्पक्ष हो जाए। Between Mister John Smith and Mister Chang Singh, तो दो लोग हैं, चांग सिंह और जॉन स्मिथ, वो दोनों के बीच की आ, क्या हो जाए, इम्पार्शल हो जाए, निष्पक्ष हो जाए। कौन, जज साहब। A good scientist will be impartial between Mister Smith, a tapeworm and a solar system. लेकिन कहता है कि एक जो अच्छा साइंटिस्ट होगा, अच्छा वैज्ञानिक होगा, वो इम्पार्शल होगा, निष्पक्ष होगा, किसकी, किसके, किसके बीच में, मिस्टर स्मिथ के बीच में, टेपवर्म जो फीता कृमि होती है जो हमारे पेट में इंटेस-, इंट-, इंटेस्टाइन जो हम लोग खाना खाते हैं उस वाले ट्यूब में जो चि-, वो चिपका रहता है, चिपटा सा होता है, है ना, वो उस कृमि में एंड द सोलर सिस्टम, और ये सौरमंडल जो है पूरा, जो सूरज का जो पूरा भना मैनेजमेंट है, जो इन सब में वो इम्पार्शल रहेगा, वो पार्शियलिटी या तरफदारी किसी की नहीं करेगा। कौन, एक scientist. He will leave behind his natural repulsion of the tapeworm. कहता है कि वो जो साइंटिस्ट है will leave behind, पीछे छोड़ देगा, वो लीव माने छोड़ देगा, अपने पीछे छोड़ देगा क्या, his natural repulsion, जो प्राकृतिक तौर पे उसका जो रिपल्सन है, उसका जो प्रतिकर्षण है, वो जो दूर हटता है, रिपल्सन में दूर हटना, आप है ना, प्रति आ, मतलब आकर्षण नहीं होना, प्रतिकर्षण होना ऑफ द टैपवर्म। टैपवर्म से वो कितनों नफरत कर ले, कितनों से वो दूर भाग ले, है ना, उसको वो क्या करेगा, उसका वो नेचुरल है, नेचुरल है, कोई भी टेपवर्म को क्यों लाइक करेगा भाई, सही बात है ना। वो जो फीता कृमि है, लोग या कोई भी साइंटिस्ट उसको क्यों पसंद करेगा, तो वही कहता है कि he will leave behind his, behind his natural repulsion of the tapeworm. हम्म, वो पीछे अपना छोड़ देगा कि किसको छोड़ देगा, वही जो नेचुरल उसका रिपल्शन है, क्योंकि वो एक साइंटिस्ट है, उसको टेपवर्म में भी उतना ही इंटरेस्ट लेना है जितना और चीज़ों में इंटरेस्ट लेना है, इसलिए वो जो उसका जो रिपल्शन है, वो जो उसका जो नेचुरल रिपल्शन है, प्राकृतिक तौर पे वो जो, अ, टेपवर्म की तरफ नहीं खींचता है, वो उसको पीछे छोड़ देगा, अपने रिपल्शन को, अपनी मजबूरी को, अपनी नापसंदी को पीछे छोड़ देगा। वो क्या करेगा, उसको, उसको लेना पड़ेगा, वो टेपवर्म को उससे स्टडी करेगा, बिल्कुल, अ, सही से, अ, टू द पॉइंट स्टडी करेगा। अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो क्या होगा, हम्म, which would lead him, uh, to throw it away instead of studying it. तो क्या होगा अगर वो उसको पसंद नहीं करेगा तो ये क्या, ये चीज़ क्या, क्या करेगा उसके लिए, which would lead him to throw it away, वो इसको फिर, अ, उसको फिर क्या, क्या करना पड़ेगा, उस टेपवर्म को फेंक देना पड़ेगा। Which would lead him to throw it away instead of studying, study करने के बदले में, स्टडी करने की जगह में वो उस चीज़ को क्या करेगा, उठाकर फेंक देगा। It as carefully as a statue और ए सिम्फनी, कहता है कि उसको स्टडी अगर वो क्या करेगा, हम्म, उसको उठा के फेंक देगा। और वो जिस तरह से, जिस केयरफुली से, जिस सावधानी से स्टैचू, मूर्ति या सिम्फनी, सुर और ताल का जिस तरह से केयरफुली स्टडी किया जाता है, उस तरह से वो केयरफुली उस टेपवर्म के बारे में स्टडी नहीं कर पाएगा। अगर उसको उससे नेचुरल रिपल्शन को, अगर वो जो उसका नेचुरल रिपल्शन है, वो जो प्राकृतिक प्रतिकर्षण है, उसको अगर वो बनाए रखेगा, लेकिन वो क्या करता है, उस प्रतिकर्षण को, उस डिसलाइक को अपने पीछे छोड़ देता है और उस पर वो काम करना चालू कर देता है। कौन? साइंटिस्ट। अब बात समझ रहे हैं, ठीक है। अगर वो, अगर, हालांकि सबको टेपवर्म से नफरत करता है, कौन उसको छूने जाएगा, लेकिन क्योंकि साइंटिस्ट को क्या करना है, उसके बारे में स्टडी करना है, तो उसको जो अपनी, उसका जो नापसंदीदा, आ, नापसंद है, जो उसको पसंद नहीं है, उसको अपने पीठ के पीछे छोड़ना पड़ेगा, ताकि वो अच्छी तरह से उसका स्टडी कर पाए। जिस तरह से, जिस केयरफुली से, जिस, जिस सावधानी से वो स्टैचू का या किसी सुर या ताल का क्या करता है, स्टडी करता है। And his awe for the solar system, और कहता है कि उसका जो ऑ है, ऑ, ए डब्ल्यू ई, ऑ, ऑ माने होता है डर, खौफ, उसका जो खौफ है सोलर सिस्टम को लेकर, सौरमंडल को लेकर, हम्म, which led his predecessors, जिस चीज़ ने, जिस खौफ ने, जिस डर ने, जिस भय ने, हम्म, उससे पहले आने वाले लोगों को, उनके प्रीडिसेसर्स को, प्री मैंने पहले, प्रीडिसेसर्स मैंने पहले आने वाले लोगों को क्या किया था, इधर टू वर्शिप इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट्स, या तो इधर, या तो उनके प्रीडिसेसर्स को, जो, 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 जो साइंटिस्ट पहले, पहले आए थे, उनको क्या, क्या करना पड़ा, उन सोलर सिस्टम का क्या करना पड़ा, उनके कंस्टिट्यूएंट्स का, उनके एलिमेंट्स का, उनके भागों का क्या करना पड़ा, वर्शिप करना पड़ा, पूजा करना पड़ा, पूजा किए वो लोग। और या at least to regard them, और या फिर कम से कम अगर उन्होंने पूजा नहीं किया तो कम से कम उसको रिगार्ड किया, उसको उसने क्या दिया, रिगार्ड किया, उसको माना, them as inscrutable servants of the almighty. मतलब उन, उन साइंटिस्टों ने उसे, उससे पहले जो लोग आए थे उसने ये बात माना, क्या माना, उसको रिगार्ड किया, उसको उतना इज्जत दिया, हम्म, एज किस हैसियत से, inscrutable servants of almighty. Almighty माने भगवान, गॉड, खुदा, उस ऊपर वाले के है ना इंस्क्रूटेबल सर्वेंट के रूप में। इंस्क्रूटेबल का मतलब होता है दोस्तों अनफैथमेबल, जिसको नापा ना जा सके, जिसको गिना ना जा सके, जिसका अंदाज़ा ना लगाया लगाया जा सके, इसको हम लोग बोलते हैं इंस्क्रूटेबल, या जिसको हम लोग बोलते हैं रहस्यपूर्ण। आप, आप, आपको बात समझ में आ रही है, रहस्यपूर्ण। तो वो कहते हैं कि ये इन सारी चीज़ों को, जितने भी सौर मंडल में ची-, चीज़ें हैं, उनको उन लोगों ने, वो प्रीडिसेसर्स ने क्या समझा था, एक रहस्यमय या रहस्यपूर्ण सेवक समझा था। किसका, ऑलमाइटी का, भगवान का। ठीक है, उनने समझा था, वो जो, वो जो साइंटिस्ट जो लोग पहले आए थे, उनने, उनने कहा था कि ये इंस्ट-, इन, है ना, इंस्क्रूटेबल सर्वेंट्स हैं, सेवक हैं, सेवा कर रहे हैं किसका, भ-, भगवान का सेवा कर रही है सौर मंडल। Too exalted to for human comprehension, ये बहुत ही ज़्यादा एग्जल्टेड था, है ना, काफ़ी, अम, बहुत ही उन्नत था, बहुत ही उन्नत था फॉर ह्यूमन कंप्रीहेंशन, बहुत ही ऊ-, ऊपर की चीज़ थी, है ना, एक इंसानी समझ के लिए, ह्यूमन कॉम्प्रीहेंशन माने समझ, इंसानी समझ के लिए, इंसानी दिमाग में बात आने के लिए बहुत ऊंची बात थी जो उन लोगों ने ऐसा कहा था। क्या कहा था कि वो लोग एक रहस्यपूर्ण तरीके से भगवान की सेवा कर रहे हैं। कौन? सौरमंडल। ये बात इंसानी समझ से बिल्कुल परे था, बिल्कुल बाहर था। Fourth para, such an attitude leads the scientists, कहते हैं इस तरह की धारणा, इस तरह की धारणा जो अभी हमने जिक्र किया, इस तरह की जो धारणाएं हैं साइंटिस्ट को क्या करती है, कहाँ ले जाती है, to a curious mixture of, एक अनोखा मिश्रण की तरफ ले जाती है, एक मिक्स की तरफ ले जाती है, जहाँ वो किस तरह फील करता है, वो या तो काफ़ी काफ़ी ना प्राउड फील करता है या फिर ह्यूमिलिटी फील करता है। प्राउड एंड ह्यूमिलिटी दो अपोजिट वर्ड्स हैं। ह्यूमिलिटी का मतलब होता है दोस्तों विनम्रता, हम्बलनेस, है ना, है ना, है ना, ह्यूमिलिटी, हम्बल, हम्बल क्या है, एडजेक्टिव है, ह्यूमिलिटी इसका नाउन है, ठीक है, विनम्रता। और प्राइड माने क्या होता है, इसको जिसमें हम बोलते हैं प्राउड, मतलब इसको हम हम लोग है ना एरोगेंस, है ना, तकब्बुर, घमंड। हम्म, तो साइंटिस्ट को ये जो चीज़ें हैं दो चीज़ों के मिक्स में लाके छोड़ देता है, या तो वो ह्यूमिलिटी को मतलब, आ, आ, मतलब समझता है कि वो काफ़ी विनम्र है, या फिर अगर वो ह्यूमिलिटी को नहीं समझता है तो फिर अपना आप को काफ़ी प्राउड फील करता है, काफ़ी उस, उसके, उसके अंदर एरोगेंस भर जाता है। Okay, the solar system turns out to be group of bodies. अब कहते हैं कि ये जो सोलर सिस्टम है, ये जो सौर मंडल है, ये टर्न्स आउट टू बी क्या निकल करके सामने आता है यहाँ से, to a group of bodies, पिंडों का एक ग्रुप, पिंडों का एक समूह, बॉडीज माने पिंड जो आकाश में होते हैं, पिंडों का एक समूह है, है ना, rather small in, in comparison with many their neighbours. कहता है कि पिंडों का एक समूह है, रादर स्मॉल, बहुत ही छोटा है, छोटा है, इन कंपैरिजन तुलना में, किसकी तुलना में, with many of their neighbours, उनके पड़ोस में, उन पिंडों के पड़ोस में जितने पिंड या दूसरी चीज़ें रह-, चीज़ें रहती हैं उनकी तुलना में ये जो, अ, बॉडीज़ हैं, ये जो पिंड्स हैं, ये जो छोटे-छोटे पिंड हैं, है ना, ग्रुप ऑफ, अ, मतलब ग्रुप है, हम्म, पिंडों का जो एक समूह है ये काफ़ी छोटा होता है। ये जो सोलर सिस्टम है, है ना, एक ग्रुप ऑफ बॉडीज़ है, इसमें बहुत सारे बॉडीज़ हैं, बहुत सारे पिंड हैं जो अपने पड़ोस में रहने वाले पिंडों से बहुत ही छोटा है, ठीक है, हाँ, okay. And executing their movement, और वो एग्जीक्यूट करते हैं अपने गति को। एग्जीक्यूट माने होता है पालन करना दोस्तों, अपने गति का, अपने मूवमेंट का वो लोग पालन करते हैं। According to simple in, according to simple, है ना, एंड इजी इंटेलिजिबल लॉज। किसके अनुसार, अकॉर्डिंग टू किसके अनुसार, सिंपल, काफ़ी सादा और इजीली, काफ़ी है ना, आप, आप आसानी से इंटेलिजिबल लॉज, मतलब इंटेलिजिबल का मतलब होता है स्पष्ट, जो नियम है, जो लॉज हैं, उसके अनुसार वो लोग क्या करते हैं, है ना, मूवमेंट करते हैं और उस मूवमेंट का पालन भी करते हैं। अपने कक्षाओं में, अपने ऑर्बिट में वो लोग घूमते रहते हैं। जैसा हम लोग जानते हैं कि सन के चारों ओर जितने भी, अ, पिंड हैं, जितने भी बॉडीज़ हैं, वो सारे के सारे सन का क्या, क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं, अपने ऑर्बिट्स में चक्कर लगाते हैं। But he himself is a rather aberrant member of the same order as the monkeys. अब कहता है लेकिन वो स्वयं, वो स्वयं Is a rather aberrant member. Aberrant बोलते हैं दोस्तों विचलित, जो अपने रास्ते से हट जाता है। मेंबर माने सदस्य, तो कहते हैं कि वो स्वयं एक, स्वयं खुद एक क्या है, एक है ना विचलित सदस्य जैसा है, है ना, of the same order as the monkeys, जिस तरह से कि बंदर हैं। मतलब कहना चाहिए, कहने का मतलब है इंसान जो आए हैं वि-, वि-, एक विचलित होकर के आए हैं, बंदरों से इसका विचलन हुआ है। मतलब पहले बंदर थे, अब धीरे-धीरे हो, वो विचलित हो, विचलित हो करके वो इंसान बन गए हैं। तो वही कहना चाहता है, while his mind is at the mercy of number of chemical processes, जबकि उसका दिमाग, his mind, किसका, उसका दिमाग, इंसान का दिमाग, is the, is at the mercy of, है ना, number of chemical processes in his body, उसके बॉडी में नंबर ऑफ माने बहुत सारे, बहुत सारे केमिकल प्रोसेसेस, मतलब ये रासायनिक जो प्रक्रियाएँ चलती रहती हैं, है ना, उनके बॉडी में, उसी का क्या है एक, हम्म, है ना, उसी के रहमो करम पर उसका दिमाग चलता है। Which he can understand but little, जो कि वो समझ सकता है लेकिन थोड़ा समझ सकता है, a little, and control hardly at all, और उसको कंट्रोल कर सकता है मुश्किल से ही, मुश्किल से मतलब नहीं के बराबर उसको कंट्रोल नहीं कर सकता है। कंट्रोल, कंट्रोल कर भी सकता है तो ज़्यादा नहीं, ज़रा सा कंट्रोल कर सकता है। इन सो फार एज, जहाँ तक कि इट प्लेसेस ऑल फेनोमेना, ये सारे जो, अ, घटनाएँ, फेनोमेना मैंने होता है दोस्तों घटनाएँ, फेनोमेनन इसका सिंगुलर है, फेनोमेना इसका प्लूरल है। तो इट प्लेसेस ऑल फेनोमेना, जितनी भी घटनाएँ हैं उसको वो रखता है, प्लेस करता है on the same emotional level, एक सेम है ना, एक भावनात्मक लेवल पर, स्तर पर उसको क्या करता है, रखता है। The scientific point of view may be called the God's eye view. लेकिन कहता है कि जो scientific point of view है, जो वैज्ञानिक नज़रिया है, वैज्ञानिक जो दृष्टिकोण है, उसको कहा जा सकता है कि गॉड्स आई व्यू है, गॉड का आँखों देखा है। या दोस्तों हम बोलेंगे गॉड्स आई व्यू का मतलब हो सकता है हम्म, कि जब गॉड दुनिया में हर चीज़ को बनाया है, बनाया ना, तो वो फिर क्यों एक दूसरे की पार्शलिटी करेगा? अगर ज़मीन को उसने बनाया, पत्थर को उसने बनाया, चट्टान को उस, उस, उसी ने बनाया, तो फिर वो किसी में तरफदारी या पक्षपात नहीं करेगा, मतलब वो सबके लिए निष्पक्ष रहेगा। इसी तरह से कहता है कि साइंटिफिक, साइंटिफिक जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो कहा जा सकता है कि ये गॉड्स आई व्यू है, मतलब ये पूरी तरह से निष्पक्ष है, पूरी तरह से किसी का पक्षपात नहीं करता है, ये निष्पक्ष है। कौन? Scientific point of view.
But it differs profoundly, लेकिन ये काफ़ी गहराई से है ना डिफर करता है, भिन्न है। कैसे भिन्न है? From the, from that which religion have attributed to the almighty. कहता है कि ये जो, अ, scientific point of view है डिफर करता है, है ना, वो अलग दिशा में जा-, जाता है। फ्रॉम किससे? फ्रॉम that, उस चीज़ से जो है ना which religion have attributed, जो कि धर्म रिलीजन ने अट्रीब्यूट किया है, दिया है, है ना, उस, उसकी तरफ इस, है ना अट्रीब्यूट किया है, मिलाया है, किसकी तरफ? टू अलमाइटी, ऊपर वाले की तरफ। मतलब धर्म ने ऊ-, ऊपर वाले के तरफ जो अट्रीब्यूट किया है, थोपा है, है ना, उसको चेप दिया है ऊपर वाले की तरफ। मतलब अट्रीब्यूट का मतलब होता है थोप देना, दे देना, लगा देना, मिला देना, है ना, या फिर गुण बताना। अट्रीब्यूट का मतलब ये भी होता है। तो कहता है कि ये जो scientific point of view है बहुत ही डिफरेंट है, काफ़ी गहराई से डिफर करता है किस चीज़ से, है ना, that religion, that which religion have attributed to almighty, जो रिलीजन ने, धर्म ने अलमाइटी को, भगवान को, खुदा को, गॉड को क्या किया है, अट्रीब्यूट किया है, उसकी तरफ निस्बत किया है। In being ethically, ethically neutral, है ना, कि वो एथिकली न्यूट्रल है। एथिकली मतलब मॉरली, मॉरली का मतलब आचार विचार में क्या है, न्यूट्रल, न्यूट्रल है, मतलब उदासीन है। अब देखिए बात यहाँ आती है कि एथिकली न्यूट्रल, यहाँ बात आती है मॉरल्स की और एथिक्स की। तो साइंस ना तो मॉरलिटी पे, अ, विश्वास करता है, ना ही, ना ही एथिक्स पे विश्वास करता है, ये सिर्फ फैक्ट्स के बारे में बात करता है। तो यहाँ जो, अ, यहाँ जो रिलीजन्स हैं, ये जो धर्म है, ऑलमाइटी की तरफ, भगवान की तरफ, वो ऊपर वाले की तरफ, है ना, अगर कोई चीज़ अट्रीब्यूट करता है कि वो है ना न्यूट्री, एथिकली न्यूट्रल है, तो इस बात को हमको देखना पड़ेगा। Science can not determine, science इस बात को पता नहीं कर सकता है, डिटरमाइन नहीं कर सकता है what is right what is wrong, क्या सही है क्या गलत है, वो पता नहीं कर सकता। And should not try so, और ऐसा करना भी नहीं चाहिए, ऐसा करने की कोशिश भी नहीं करनी चाहिए। It can work out the consequences of various actions, it can work out the consequences मतलब वेरियस एक्शंस, मतलब भिन्न भिन्न प्रकार के जो क्रियाएँ होती हैं, एक्शंस हो, एक्शंस होता है, उसके, अ, परिणाम को, उसके नतीजों को, उसके कंसी-, कंसिक्वेंस को साइंस क्या कर सकता है, वर्कआउट कर सकता है, सॉल्व कर सकता है, बता सकता है। But it can not pass judgement on them, लेकिन ये उस पर अपना फैसला नहीं सुना सकता, कोई जजमेंट वो नहीं पास कर सकता, कोई, कोई डिसीजन या कोई फैसला उसको नहीं दे सकता। The bacteriologist वो इंसान जो बैक्टीरिया के का एक्सपर्ट होता है, कैन मियरली पॉइंट आउट, सिर्फ ये इशारा कर सकता है, पॉइंट आउट कर सकता है that pollution of public water supply, कहता है कि पब्लिक वाटर जो है, पब्लिक वाटर का जो सप्लाई है, अगर वो पोल्यूशन पॉल्यूटेड हो जाए, अगर वो अगर वो दूषित हो जाए, इज़ लाइकली टू कॉज, ऐसा संभावना है कि वो वो क्या क्या पैदा करेगा, क्या कॉज करेगा, किस चीज़ को जन्म देगा, एज मैनी डेथ्स एज, उतनी सारी डेथ, उतनी सारी मौत को दावत देगा, है ना, मौत को होने देगा। अगर ऐसा कुछ हुआ, अगर पब्लिक वाटर सप्लाई अगर दूषित हो गया तो कितने कितने मौत होंगे इससे, उतने मौत होंगे जितने letting off a bomb in the public street. Letting off मैंने डाल देना, छोड़ देना, a bomb in the public street, सार्वजनिक गली में जैसे किसी ने बॉम्ब डाल दिया हो, इतने लोग मरेंगे उस आ, पानी के सप्लाई के आ, किससे, दूषित होने से, पोल्यूट होने से। But he is no better equipped than anyone else, लेकिन वो जो साइंटिस्ट है वो बेटर इक्विप्ड नहीं है, वो सुसज्जित नहीं है, है ना। No he is no better, है ना, इक्विप्ड, वो वो अच्छी से सुसज्जित नहीं है than any than anyone else, किसी दूसरे के तुलना में। In possession of the knowledge he has gained, जो भी नॉलेज उनने गेन किया है, प्राप्त किया है, उस नॉलेज के पोजीशन में वो लोगों से क्या है, वो जो दूसरे लोग हैं और कोई लोग हैं, वो उसकी तुलना में, उसके बनिस्बत वो ज़्यादा इक्विप्ड नहीं है, सुसज्जित नहीं है। लोग तो कुछ भी सोच सकते हैं, लेकिन वो जो फैक्ट्स को जानता है वो सिर्फ फैक्ट्स पर ही वो जो साइंटिस्ट है वो वो अड़ा रहता है। लोग तो कुछ भी बात करेंगे, लोग एथिक्स के बारे में बात करेंगे, लोग मोरालिटी के बा है ना बारे में बात करेंगे, लोग और भी बहुत बहुत सारी बात करेंगे, लेकिन साइंटिस्ट जो है वो सिर्फ और सिर्फ फैक्ट्स के बारे में बात करेगा। For determining whether these two acts are equally wrong, कहता है कि ये जो दो जो काम हैं वो इक्वल, फॉर डिटरमाइनिंग, पता लगाने के लिए कि वेयर these two facts, कि कहाँ ये दोनों जो तथ्य हैं वो इक्वली रॉन्ग हैं, बराबर तरीके से रॉन्ग हैं या नहीं है। कौन सी कौन सी दो बातें, वही वाटर सप्लाई में है ना प्रदूषण, पानी का दूषित होना और फिर है ना बॉम्ब का गिरना, ये दो बा, दो बातें इक्वली रॉन्ग हैं या फिर इक्वली रॉन्ग नहीं हैं। The enemies of science, कहते हैं कि जो विज्ञान के दुश्मन हैं, जो विज्ञान के दुश्मन हैं वो वो अल्टरनेटली अब्यूज़ करते हैं, वो बारी बारी से है ना अल्टरनेटली क्या क्या करते हैं, अब्यूज़ करते हैं, बुरा कहते हैं, गाली देते हैं, किसको, इट्स एक्सपोनेंट्स।
एक्सपोनेंट्स बोलते हैं दोस्तों वो लोग जो लोग साइंस को बढ़ावा देते हैं, साइंस को फैलाते हैं, इसको हम लोग व्याख्या, व्याख्याता बोलते हैं, या फिर सिंपली हम इसको जो लोग साइंस को का एक्सपेरिमेंट करते हैं, है ना, जो लोग साइंस पढ़ते हैं, उन लोगों को ये जो लोग हैं, ये जो साइंस के दुश्मन हैं, ये लोग गाली देते हैं। फॉर बीइंग डेफ, क्यों गाली देते हैं? वो कहते हैं कि साइंटिस्ट जो लोग हैं वो लोग डेफ हैं, मतलब है ना, वो लोग बहरे हो गए हैं टू मोरल कंसिडरेशंस, कि वो मोरल कंसिडरेश, कंसिडरेशंस को, जो नैतिक आचार विचार हैं, जो नैतिक विचार हैं, उसको वो लोग नहीं सुन रहे हैं, वो लोग इसको नहीं मान रहे हैं, उस पर वो लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं। ये कौन इल्ज़ाम लगा रहा है, कौन गाली दे रहा है? ये लोग कह रहे हैं साइंटिस्ट के बारे में। And for interfering in ethical problems, और वो ये भी कह रहे हैं कि वो एथिकल प्रॉब्लम्स में वो लोग क्यों इंटरफेयर नहीं कर रहे हैं। एथिकल जो प्रॉब्लम्स हैं, एथिकल मतलब आचार विचार वाले जो समस्याएं हैं, उस पर साइंटिस्ट लोग इंटरफेयर क्यों नहीं कर रहे हैं। Which do not concern them. ये, ये चीज़ें एथिक्स, मोरालिटी, ये, ये जितना चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें साइंटिस्ट को से कोई मतलब नहीं है, उसका, उसका कोई कंसर्निंग उससे नहीं है। Both of these criticism can not be right, और ये दोनों जो क्रिटिसिज्म है जो भी इन ये लोग लगाते हैं किसके प्रति, एक तो पहले इसको बुरा कहते हैं, फिर कहते हैं कि वो, वो बहरे हो गए हैं, हमारे मॉरल कंसिडरेशंस को नहीं सोच रहे हैं या एथिकल प्रॉब्लम्स को वो लोग नहीं देख रहे हैं। तो ये दोनों जो, जो, जो क्लेम्स हैं, ये दोनों के दोनों ये जो आलोचनाएं हैं वो कैन not be right, वो सही नहीं है या सही नहीं हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये था आपका, आ, चैप्टर, आ, ये जो, आ, पेज नंबर 48 में था फिफ्थ, उसका जो है पूरा हो गया। हम लोग आगे देखेंगे बाकी अगला, है ना। तब तक आप बने रहिए, इसको देखिए, जो समझ नहीं आए आप हमें कमेंट करके बताइए।